Hello friends, welcome to my channel. नमस्ते। तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि अगर आप कोई कैमरा एप्लीकेशन चाहते हो जिसमें जो वो फुल स्क्रीन हो जाए और आप देख सकते हो कि ऐसा कि ऐसा वो बॉर्डरलेस पूरा की पूरा विजिबल हो। बहुत सारी एप्लीकेशन आपको इनबिल्ट या फिर लैपटॉप में मिल जाएगी जो ये पर्पज़ सर्व नहीं करती। आपको फ्लोटिंग विंडो चाहिए जो फुल स्क्रीन हो और उसको आराम से विजिबल कर सके, ठीक है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको एप्लीकेशन जो भी एक सॉफ्टवेयर अवेलेबल है Webcam व्यूअर, जो आपको ये सपोर्ट करेगा और ये आप डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करने के लिए आप webcam viewer dot E N dot जो भी ये मेरा यू आर एल है वो आप वहाँ पे जा सकते हो और वो डाउनलोड कर सकते हो। आप दूसरे ऑप्शन भी मिल जाएंगे आपको डाउनलोड करने के लिए, आप यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो। और दूसरा सी नेट करके जो एप्लीकेशन रहता है, download C net dot com, वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो। आपको जहीं से भी डाउनलोड करना है डाउनलोड कर सकते हो। बहुत ही छोटी सी फाइल है और आप जैसे ही डाउनलोड करोगे और वो इंस्टॉल हो जाएगा। बहुत ही छोटी साइज़ में मैं आपको दिखाऊंगा। आपको मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने डाउनलोड करके रखा है। और आप उसको ओपन करोगे, ठीक है, और ओपन करके उसको एग्जीक्यूट करोगे। तो अभी के लिए मैं मेरा जो कैमरा है वो ऑफ करता हूँ, क्योंकि वो एक्सेस चाहिए रहेगा उसको भी अगर वो मैं यूज़ करता हूँ। तो मैं यहाँ से मेरा जो कैमरा रिकॉर्डिंग है वो ऑफ़ कर रहा हूँ, ऑफ़ कर दिया। और मैं ये जो कैमरा व्यूअर है उसको मैं लॉन्च कर रहा हूँ, ठीक है। तो वो लॉन्च हो गया है। और यहाँ पे आपको सिलेक्शन के लिए ऑप्शन है कि सिलेक्ट कैमरा। तो मेरा जो इंटीग्रेटेड कैमरा है वो मैं अभी यूज़ कर रहा हूँ, वो यूज़ करूँगा। और उसका रिजोल्यूशन मैं यहाँ पर सेट करूँगा four six forty by four eighty. जैसे मैं क्लिक करूँगा देखो ये फुल स्क्रीन हो जाएगा। अभी आपको अगर फ्लोटिंग मोड अभी सब on top of every screen रखना है तो आपको ये ऑप्शन सिलेक्ट करना पड़ेगा, उसको ऑन करना पड़ेगा। और अगर आपको फुल स्क्रीन चाहिए तो आप फुल स्क्रीन मोड में भी जा सकते हो। उसके बाद आप इसको क्लिक करो तो यहाँ पर भी आपको ऐसे मिल जाएगा। और डिपेंडिंग ऑन रिजोल्यूशन आपका वो फुल स्क्रीन का सेटिंग है वो आप एडजस्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं और जाऊँगा फिर से सेटिंग में, मैं पहले कैमरा स्टॉप करूँगा, ठीक है। कैमरा स्टॉप करके ऑन टॉप नहीं चाहिए मेरे को, फुल स्क्रीन भी नहीं चाहिए, तो वो मैंने ऑफ कर दिया। अभी मेरा जो ये रिजोल्यूशन है वो चेंज करके मैं one two eight zero by seven twenty कर दिया है। उसको मैक्सिमम करूँगा, ये निकाल दूँगा और ये फुल स्क्रीन करूँगा और इसको यहाँ पे करूँगा। तो फुल स्क्रीन के लिए मेरे को फिर से इनेबल करना पड़ेगा। फुल स्क्रीन का जो मोड है, फुल स्क्रीन का मोड इनेबल कर दिया और मैं यहाँ से ऐसे कर दूँगा। तो आप देख सकते हो ये ऑल फुल स्क्रीन हो चुका है। आपका जो स्क्रीन है वो पूरा की पूरा विजिबल हो जाएगा यहाँ पर और आराम से आप उसको देख सकते हो। अगर आप रिकॉर्डिंग के टाइम पे इसको यूज़ करना चाहते हो तो यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे फ्लोटिंग बार कोई भी आपका मोबाइल का स्क्रीन रख सकते हो और आप उसको बारे में बता सकते हो। तो ये यूज़फुल एप्लीकेशन है, मैंने ऑलरेडी यूज़ की है और स्मूथली वर्क करती है, कोई क्रैश वगैरह अभी तक तो मैंने देखा नहीं है। तो आप इसको यूज़ करें, मैं बोलूँगा, और अगर इसमें कुछ दिक्कत आती है तो कमेंट करें, हम उसका रिजोल्यूशन सोचेंगे कैसे आप हम कर सकते हैं। तो फिर से अगर आपको एग्जिट फुल स्क्रीन मोड में जाना है तो एग्जिट फुल स्क्रीन मोड कर दीजिए, ये कर दीजिए। तो आप देख सकते हो अगर मैं स्टॉप करूँगा तो वो स्टॉप हो जाएगा। तो और यहाँ से मेरा एप्लीकेशन भी बंद कर दिया। और यहाँ पे जो कि मेरा आइसक्रीम स्क्रीन रिकॉर्डर मैं यूज़ कर रहा हूँ, यहाँ पे आप मैं क्लिक करूँगा तो मेरा जो फिर से जो वीडियो को यहाँ पर आ जाएगा। तो आप inbuilt ice cream screen screen recorder भी यूज़ कर सकते हो, उससे आप यहाँ पे यहाँ सब जगह पे मूव भी कर सकते हो। ये भी अच्छा एप्लीकेशन है, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching this video. See you again in new video. Bye bye.